भारत की major cities में यहाँ पर metro का जाल भी काफी तेजी से फैलता जा रहा है लेकिन अब यहाँ पर सबसे बड़ी समस्याव जो है तो वो है coaches की demand जो metro coaches है उनकी बिकाज यह काफी हत्तक भोड़े expensive रहते हैं और अब यहाँ पर भारत ने लगबग आप मान लीजिए 400 करोर रुपीज बचा लिए Chinese company को ठेका दे कर अब सुनने में यह काफी अजीब लगेगा लेकिन जी हाँ यह बिलकुल सच है दरिसल अब यहाँ पर Chinese railway stock manufacturer जिसके बार में आपने सुना ही होगा CRRC Nanjing Pusain इनने तो काफी पहले ही tender मिल चुगा था बेंगलूरू Metro Rail Corporation की तरफ से लेकिन काफी सारे hurdles यहाँ पर निकल कर आगए थे December 2019 से ही क्योंकि यह लोग अपनी deadline तक काम कर ही नहीं पार रहे थे काफी extension हो रहा था But finally इन्होंने manage किया कि कैसे भी करके एक MOU साइन करा लिया कुलकता बेस्ट फिर्म टीटागर Wagons Limited के साथ तो फुल्फिल 90% manufacturing criteria जहां 34 train sets जिसमें कुल 204 coaches होंगे यह पूरा काम भारत में ही किया जाएगा आपको बता दी कि इस पूरे contract की कीमत है 1578 करोर रुपीस अब 400 करोर कैसे बचा है इसके बारे मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले तो अगर यह tender यह जो Chinese company को मिला था इसे cancel करके फिर से नया tender place करना पड़ता तो तो इसमें बहुत ही बड़ा risk हो सकता था क्योंकि अब भी फिलाल market जो देखे stainless steel और बाकी सब materials का काफी high चल रहा है और भी तमाम ऐसे components है जिसमें general hike आई दिन होते जा रहे है और closest इसके बाद का जो tender के price न कुट किया था वो था लगबग 1,996 करोर रुपीस अल्मोस 400 करोर रुपीस ज्यादा तो अब सोची इतना massive savings यहाँ पर बैंगलूरिय मेट्रो रिल कॉर्परेशन ने कर डाला है otherwise इतना पैसा पूरा waste चला जाता खेर वैसे तो यह लोग 36 train sets supply करेंगे 34 train sets सब भारत में ही ready किया जाएंगे बस जो दो train sets है वो आएंगे चाइना से और वो भी prototype वाले होंगे testing के लिए ही use के जाएंगे so overall देखा जाए तो भारत के लिए भी यह एक काफी अच्छी deal है because make in India policy के अंतरगत ही यहाँ पर पूरा काम किया जा रहा है अब भले ही Chinese company है but भारत को यहाँ पर काफी बड़ी savings देखने मिल रही है यहाँ पर So this is end for this video and thanks for watching